Hey everyone and welcome back. आप मुझे नेक्स्ट फाइव मिनट्स दीजिए और मैं आपको गारंटी देता हूँ कि at the end of five minutes आपको Microsoft Word के रिलेटेड 40 प्लस शॉर्टकट कीज याद होंगी। क्या आपने कभी सोचा है कि बचपन में जो दादी या नाना नानी ने आपको कहानियाँ सुनाई हैं वो अब भी आपको याद है, लेकिन कल जो आपने क्वेश्चन याद किया था आज वो आपको याद नहीं है? ऐसा क्यों है? हम इसी बात को एक्सप्लॉइट करके आज माइक्रोसॉफ्ट के रिलेटेड 40 प्लस शॉर्टकट कीज आपको ट्रिक्स के साथ याद कराएंगे। तो मैंने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के रिलेटेड जितनी भी शॉर्टकट कीज है उनको डिवाइड किया है फोर कैटेगरीज में। यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले जो शॉर्टकट कीज है उनमें कंट्रोल की प्लस सम लेटर है। तो यहाँ पे जिस चीज का हम यूज करेंगे वो आपने एलकेजी में पढ़ा होगा, A for apple, B for ball, C for cat. इनको याद करने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि आपको इमेजिन करना पड़ेगा। अगर आपको बीच बीच में वीडियो को पॉज भी करना पड़े, आप पॉज कीजिए, इमेजिन कीजिए एंड I guarantee you आपको ये सारी शॉर्टकट कीज याद होंगी। तो स्टार्ट करते हैं कंट्रोल प्लस ए से। तो ए, ए फॉर एप्पल होता है। तो आपको इमेजिन करना है कि सामने बहुत सारे एप्पल्स हैं और आपने वो सारे खा लिए, तो I ate all the apples, तो ऑल the apples, तो आपको याद रखना है control plus A, A for apple होता है और मैंने सारे एप्पल खा लिए मतलब ऑल the apples, तो control plus A select all the contents होता है या फिर सिलेक्ट ऑल the text होता है। बी, बी फॉर बॉल होता है और बॉल से आप इमेजिन कीजिए कि आप बोल्ड हो गए, B O W L E D bold, तो control plus B, B for ball होता है, बॉल से आप बोल्ड हो गए तो कंट्रोल प्लस बी बोल्ड कर देता है सेलेक्टेड टेक्स्ट को। कंट्रोल प्लस सी, सी से कैट होता है और आपने सुना होगा जो कॉपी करता है उसको हम कॉपी कैट कहते हैं। तो आपको इमेजिन करना है कि सी फॉर कैट और कैट से कॉपी कैट होता है, तो कंट्रोल प्लस सी कॉपी होता है। Control plus D, D for dog होता है। आपको इमेजिन करना है कि आपके घर के बाहर एक कुत्ता आ रहा है जिस पे किसी ने शोले फिल्म का डायलॉग लिखा है, कुत्ते मैं तेरा खून पी जाऊंगा, लेकिन जो डायलॉग उसने लिखा है वो दूर से ही आपको दिख रहा है क्योंकि जो फॉन्ट उसने यूज किया है वो बहुत अच्छा फॉन्ट है। तो डी फॉर डॉग होता है, डॉग पे डायलॉग लिखा है और डायलॉग अच्छे फॉन्ट में लिखा है, तो कंट्रोल प्लस डी दबाने से फॉन्ट ऑप्शंस का डायलॉग बॉक्स खुलेगा। कंट्रोल प्लस ई, ई से एग होता है और एग आपको पता है कि अगर आप एग कहीं पे रखोगे तो वो सेंट्रल पोजीशन में अलाइन हो जाएगा। आपने सुना होगा एक चैलेंज, अगर हम एक एग को अलोंग इट्स एंड्स अपनी दो हथेलियों के बीच प्रेस करेंगे तो it's impossible to break it. तो आप ये याद रख सकते हो कि एग को दो हाथों के बीच अलाइन करके सेंटर में ब्रेक करना इम्पॉसिबल है, तो एग बीच में अलाइन कर देना, तो यहाँ पे control plus E central alignment के लिए। कंट्रोल प्लस एफ ये फाइंड के लिए होता है। अब एफ से फ्रॉग होता है। आप इमेजिन कीजिए कि आपके कमरे में एक फ्रॉग घुस गया, आपने उसको एक बॉक्स में बंद कर दिया, आप बाहर चले गए, आप वापस आए तो वो फ्रॉग गायब हो गया था, तो अब आप उस फ्रॉग को ढूंढने लगे, तो कंट्रोल प्लस एफ फाइंड के लिए है क्योंकि आप फ्रॉग को ढूंढने लगे थे। I would suggest कि हर एक शॉर्टकट की के बाद आप वीडियो को पॉज कीजिए और इसको इमेजिन कीजिए, then at the end हम रिवाइज करेंगे सारी शॉर्टकट कीज को एंड you will see कि आपको सारी शॉर्टकट कीज याद होंगी। तो control plus G is next. G, G से गर्ल होता है। आपको याद होगा कि जब स्कूल में होते थे तो अलग अलग सेक्शंस होते थे, तो तब बोलते थे कि गो टू गर्ल सेक्शन और वहाँ से डस्टर लेके आओ। जी फॉर गर्ल, तो गर्ल सेक्शन में जाना पड़ता था, तो गो टू गर्ल सेक्शन हो गया। कंट्रोल प्लस जी से गो टू सेक्शन और पेज और लाइन होता है। कंट्रोल प्लस एच, एच से हैन आता है। अब इमेजिन कीजिए आपका नेबर है, उसके पास एक हैन है, वो हैन जो है वो आपके आँगन में आई थी और वो गुम हो गई। तो अब वो नेबर आपके पास आता है और आपको बोलता है कि या तो मेरी हैन मुझे फाइंड करके दो या फिर मुझे रिप्लेस करके दो। तो control plus H find and replace के लिए। Control plus I, it italicizes the highlighted text. I से इंक होता है और आप इमेजिन कीजिए जो इंक पेन आते थे जिनमें इंक लगती थी उससे आप कर्सिव में कुछ लिख रहे हो, बहुत अच्छा लिख रहे हो, तो कर्सिव जो होता है वो इटैलिक वैसे ही होता है। तो कंट्रोल प्लस आई इटैलिक के लिए। कंट्रोल प्लस जे, जे से जज होता है, जज, जज को हम जस्टिस भी कहते हैं, तो जज जस्टिस, तो जस्टिस जस्टिफाई, तो कंट्रोल प्लस जे से जस्टिफाई होता है पैराग्राफ। कंट्रोल प्लस के, के से काइट होती है, काइट आसमान में होती है, आपके हाथ में डोर होती है, तो काइट और आपके हाथ के बीच की लिंक वही डोर होती है, तो काइट और आपके बीच लिंक होती है वो डोर, तो कंट्रोल प्लस के से आप इंसर्ट कर सकते हो लिंक। कंट्रोल प्लस एल, इससे सेलेक्टेड टेक्स्ट अलाइन होता है टुवर्ड्स लेफ्ट। आप इमेजिन कीजिए एल फॉर लाइन होता है, एक लाइन है, शेर है, जिसकी लेफ्ट साइड की जो टांगे हैं वो छोटी हैं, तो वो थोड़ा लेफ्ट की तरफ टेढ़ा होके चल रहा है, तो लेफ्ट अलाइन होके वो चल रहा है, तो control plus L left align हो गया। कंट्रोल प्लस एम ये इंडेंट कर देता है पैराग्राफ को। आप इमेजिन कीजिए मंकी बाहर बंधा हुआ है, तो जहाँ तक उसकी रस्सी पहुँच सकती है आप उससे थोड़ा और दूर रहते हो ताकि वो आपको नुकसान ना पहुंचाए, तो उसको हम इंडेंट कहते हैं। इंडेंट आपको मैंने पढ़ा है, इंडेंट मार्जिन के बाद जो जगह छोड़ी जाती है उसको हम इंडेंट कहते हैं, तो उससे आपको याद आएगा एम फॉर मंकी, मंकी बंधा हुआ है और जहाँ तक वो पहुँच सकता है उससे थोड़ा और जगह छोड़ के हम रुकते हैं, तो उसको हम इंडेंट कहते हैं। तो कंट्रोल प्लस एम इंडेंट के लिए। Control plus N, N for nest है। आप इमेजिन कीजिए खिड़की जो है उसके बाहर एक परिंदा है, वो घोंसला बना रहा है, नेस्ट बना रहा है नया, तो एन फॉर नेस्ट, नेस्ट आपको याद आएगा, बाहर नया नेस्ट बन रहा है न्यू, तो control plus N new document को ओपन करता है। कंट्रोल प्लस ओ ये ओपन ऑप्शंस को ओपन करता है, तो ओ फॉर आउल होता है, और आउल आपको पता है जब हम किसी को कहते हैं कि उल्लू की तरह क्या देख रहे हो, जो आँखें फाड़ फाड़ के देखता है, आँखें खुली रखता है, उसको हम कहते हैं उल्लू की तरह देख रहे हो। जब आप ओ याद करोगे तो ओ से आपको आउल याद आएगा, आउल का आपको याद रखना है उल्लू जो होता है वो आँखें उसकी खुली रहती हैं, तो ओपन हो गया और कंट्रोल प्लस ओ से ओपन ऑप्शन आ जाते हैं। Control plus P print window हो गया, ये आपको पता ही होगा, या फिर आप इसको ऐसे याद रख सकते हो कि आप इमेजिन कीजिए आपने एक पैरेट बनाया या अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और बड़ा अच्छा लग रहा है, अब आप उसको प्रिंट कर रहे हो, तो पैरेट को आप प्रिंट करना चाहते हो, तो control plus P. Control plus Q, Q से क्वीन होती है। आप इमेजिन कीजिए कि क्वीन जो है वो कश्मीर आ गई है, आप उससे मिलने गए हो या फिर कोई फंक्शन है आप वहां पे गए हो, तो आप उसको गिफ्ट देते हो, लेकिन क्वीन जो है वो बड़ी रूड है, वो लेफ्ट हैंड से वो गिफ्ट लेती है। क्वीन जो है वो लेफ्ट हैंड से लेती है क्योंकि वो रूड है, तो लेफ्ट हैंड से लेती है मतलब लेफ्ट अलाइन, तो control plus Q left align करता है पैराग्राफ को। कंट्रोल प्लस आर ये सेलेक्टेड टेक्स्ट को राइट की तरफ अलाइन करता है।
आप इमेजिन कीजिए कंट्रोल प्लस आर, आर से रोज होता है, आप अपने राइट हैंड में रोज लिए हुए हो और किसी को दे रहे हो। कंट्रोल प्लस एस, एस से शिप होता है। आप इमेजिन कीजिए शिप डूब रही है और आपको उसको बचाना है, सेव करना है, तो control plus S save the document के लिए। कंट्रोल प्लस टी ये हैंगिंग इंडेंट के लिए। टी फॉर ट्री होता है या फिर टी फॉर टाइगर होता है। आप इमेजिन कीजिए बाहर एक पेड़ है, वहां पे एक टाइगर उससे लटक रहा है, हैंग हो रहा है, तो कंट्रोल प्लस टी, टी से ट्री होता है, बाहर ट्री है, ट्री वहां पे एक टाइगर लटक रहा है, हैंग हो रहा है, तो टी से हैंगिंग इंडेंट होता है। Control plus U, U for umbrella होता है और अम्ब्रेला के नीचे आप होते हो तो नीचे मतलब अंडर, तो कंट्रोल प्लस यू से अंडर लाइन होता है। Control plus V, V for van होता है। वैन आपने देखा होगा कि आजकल वैन किस लिए होता है, चंदा जमा करने के लिए होता है। तो वैन जब अक्सर बेशतर जो वैन होती हैं उनमें एक बैनर लगा होता है, तो आपको काम दिया गया है कि ये वैन जो है इस पे आपको एक बैनर पेस्ट कर देना है, तो कंट्रोल प्लस वी पेस्ट के लिए। तो control plus W, W, W for watch, और आपको पता होगा कि वॉच की जो शॉप्स थी वो ऑलमोस्ट बंद हो गई है सारी, तो आप इमेजिन कर सकते हो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू जो है इससे क्लोज हो जाता है डॉक्यूमेंट, ठीक है, क्योंकि वॉच की शॉप्स जो है वो ऑलमोस्ट बंद हो गई सारी। कंट्रोल प्लस एक्स, इससे कट हो जाता है सिलेक्टेड टेक्स्ट। आप इमेजिन कीजिए एक्स फॉर एक्समास ट्री होता है और आप उस एक्समास ट्री को काट रहे हो, तो कट कर रहे हो तो कंट्रोल प्लस एक्स कट हो गया। कंट्रोल प्लस वाई ये रीडू करता है लास्ट एक्शन। आप इमेजिन कीजिए वाई फॉर याक होता है और आप इमेजिन कीजिए कि आप उस याक की सवारी कर रहे हो, आपको बहुत मजा आया, आप जब नीचे उतरा आपका फिर से मन कर रहा है फिर से सवारी करने का, तो रीडू करने का मन कर रहा है, तो कंट्रोल प्लस वाई रीडू के लिए। कंट्रोल प्लस जेड ये अंडू करता है लास्ट एक्शन। आप इमेजिन कीजिए जेड फॉर जीब्रा होता है और जीब्रा के ऊपर एक वो पैटर्न होता है, आपने अपने कमरे की एक दीवार का वैसे ही पैटर्न बना दिया, तो घर वालों को बिल्कुल पसंद नहीं आया, वो आपको बोलते हैं कि इसको अंडू करो, इसको ठीक करो, जैसा ये था उसको वैसा ही फिर से करो। तो these are all the shortcut keys जो कि कंट्रोल प्लस लेटर पैटर्न पे है। तो I guess अगर आप इसको रिवाइज करेंगे तो वन बाय वन ये आपको सारी याद होंगी। अब यहाँ पे और जो शॉर्टकट कीज है उनमें modifier keys like shift control alt use होती हैं, तो उनको याद करने के लिए हम उनकी राइमिंग वर्ड्स को याद रखेंगे। तो शिफ्ट का अगर हम राइमिंग वर्ड देखेंगे तो वो स्विफ्ट होता है और स्विफ्ट नाम की एक कार आती है, तो शिफ्ट जब भी आप देखोगे आपको कार याद आनी चाहिए। तो शिफ्ट इसका राइमिंग वर्ड स्विफ्ट है और स्विफ्ट एक कार है, तो जब भी आप शिफ्ट देखोगे आपको कार याद आनी चाहिए। कंट्रोल, कंट्रोल का राइमिंग वर्ड होल है, तो जब भी आप कंट्रोल देखोगे आपको एक होल इमेजिन होना चाहिए, एक छेद इमेजिन हो जाना चाहिए। ऑल्ट, इसका राइमिंग वर्ड सॉल्ट है, तो जब भी आप ऑल्ट देखोगे आपको सॉल्ट याद आना चाहिए। और वन, वन का अगर आप देखोगे इसका राइमिंग वर्ड सन है, तो जब भी आप वन देखोगे आपको सन याद आना चाहिए। तो अब हम यहाँ पे नेक्स्ट कुछ शॉर्टकट कीज को देखेंगे। तो आपको अब याद रखना है शिफ्ट, स्विफ्ट, स्विफ्ट कार होती है, शिफ्ट से आपको कार याद आएगी, कंट्रोल इसका राइमिंग वर्ड होल है आपको होल याद आएगा, ऑल्ट इसका राइमिंग वर्ड सॉल्ट है तो आपको सॉल्ट याद आएगा, और वन इसका राइमिंग वर्ड सन है। तो कंट्रोल प्लस नंबर्स में first is control plus one, तो कंट्रोल इससे आपको होल याद आएगा और वन इससे आपको सन याद आएगा। तो एक छेद है और एक सन है। तो आपको इमेजिन करना है कि होल एंड सन, एक छेद है और सन है, सन के अंदर एक छेद है, अगर कोई उसमें घुसता है तो वो एक स्पेस में पहुँच जाता है। ये ऐसे आप इसको याद रख सकते हो। तो कंट्रोल प्लस वन से स्पेस बिटवीन द लाइंस वन हो जाती है। ऐसे ही फिर कंट्रोल प्लस टू से दो हो जाती है और कंट्रोल प्लस फाइव से वन पॉइंट फाइव हो जाती है। इसके बाद control plus alt plus one है, कंट्रोल होल ऑल्ट सॉल्ट और वन सन। तो छेद, नमक और सन। आप इमेजिन कीजिए कि सूरज के अंदर एक छेद है और वहाँ से नमक गिर रहा है और वो आपके सिर पे गिर रहा है, मतलब आपके हेड पे गिर रहा है। इमेजिन कीजिए। तो जब भी आप कंट्रोल ऑल्ट वन देखोगे आपको याद आएगा होल, सॉल्ट और सन। तो आपको याद आएगा कि सूरज में एक छेद है, वहाँ से नमक गिर रहा है, वो आपके हेड पे गिर रहा है। तो इस शॉर्टकट की से टेक्स्ट चेंज हो जाता है टू हेडिंग वन। ऐसे ही control plus alt plus two से चेंज हो जाता है हेडिंग टू। ऐसे ही control plus alt plus three से चेंज हो जाता है टू हेडिंग थ्री। अब कुछ और शॉर्टकट कीज पे आते हैं। यहाँ पे control plus shift plus F है, तो कंट्रोल से आपको होल नजर आएगा, शिफ्ट से आपको स्विफ्ट गाड़ी नजर आएगी। आप इमेजिन कीजिए आपके घर के बाहर एक गाड़ी है और एफ से आपको फ्रॉग याद रखना है, एफ से फ्रॉग ये ऑलरेडी हमने देखा। तो अब आपके पास छेद है, स्विफ्ट कार है और एक फ्रॉग है। तो आप इमेजिन करना है कि बाहर जो गाड़ी है आपकी स्विफ्ट कार, उसमें एक फ्रॉग ने छेद कर दिया है, बिल्कुल साइड में उसने छेद कर दिया है। तो अब क्या करोगे आप? अब आप ये सोच रहे हो कि इसको कवर करने के लिए मैं उसके ऊपर एक स्टिकर लगाता हूँ। तो अब आप स्टिकर वाले के पास जाते हो, वो आपको बोलता है कि मेरे पास अलग-अलग फॉन्ट्स के स्टिकर्स हैं, या फिर आप अपना नाम लिखवाना चाहते हो तो वो आपको दिखाता है कि किस फॉन्ट का आप अपना नाम लिखवाना चाहोगे। तो इससे आपको control plus shift plus F से आपको होल, स्विफ्ट कार और फ्रॉग नजर आएगी और उससे आपको याद आएगा कि हाँ स्विफ्ट कार में फ्रॉग ने छेद किया था, अब मैंने उसके ऊपर अपना नाम, अपने नाम का स्टिकर लगाना था, तो उसके लिए मुझे स्टिकर वाले ने बहुत सारे फॉन्ट्स दिखाए। तो control plus shift plus F से फॉन्ट ऑप्शंस ओपन हो जाते हैं। Control plus shift plus plus है, कंट्रोल इससे आपको होल नजर आएगा, शिफ्ट इससे आपको गाड़ी नजर आएगी और प्लस साइन से आपको याद आना चाहिए जो एंबुलेंस में प्लस साइन होता है। अब इमेजिन यहाँ पे ये करना है कि आपकी गाड़ी में, आपकी गाड़ी में होल हुआ है, होल हुआ है, लेकिन वो कहाँ पे हुआ है, वो बिल्कुल मिरर के ऊपर हुआ है, क्योंकि वहाँ पे आपने उस पर प्लस लगा दिया है। क्योंकि डॉक्टर जो होते हैं उनकी गाड़ी पे यूजुअली जो प्लस होता है वो ऊपर राइट साइड में कॉर्नर में होता है। तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि प्लस जो है वो राइट साइड में लगा दिया गया है। तो जो राइट साइड में ऊपर जो चीज़ होती है उसको हम पावर कहते हैं, उसको हम सुपरस्क्रिप्ट कहते हैं। तो उससे आपको याद आएगा सुपरस्क्रिप्ट, क्योंकि सुपरस्क्रिप्ट मतलब जो रेज्ड टू पावर होता है या राइट साइड में ऊपर जो होता है उसको हम राइट सुपरस्क्रिप्ट कहते हैं। तो control plus shift plus plus से सुपरस्क्रिप्ट आप इंसर्ट कर सकते हो। ऐसे ही control plus shift plus greater than sign है, इससे आप इमेजिन कर सकते हो कि कंट्रोल प्लस शिफ्ट मतलब आपकी कंट्रोल होल हो गया, शिफ्ट गाड़ी हो गई, आपकी गाड़ी में छेद है, और ग्रेटर देन मतलब वो बड़ा हो रहा है, ठीक है, वो बड़ा हो रहा है। तो आप इससे इमेजिन कर सकते हो कि जो फॉन्ट है वो बड़ा हो रहा है।
ऐसे ही आपको याद रखना है control plus minus, control plus minus से सबस्क्रिप्ट हो जाता है, कंट्रोल प्लस माइनस से सबस्क्रिप्ट हो जाता है। आप इसके लिए भी कुछ बना सकते हो, मैंने ये नहीं बनाया, आप फिगर आउट खुद कर सकते हो इसके लिए, आप इसको खुद भी ऐसे ही याद रख सकते हो कि कंट्रोल प्लस माइनस जो होता है वो सबस्क्रिप्ट हो जाता है। Next is control plus closing bracket. Control, इससे आपको होल याद आएगा। आप इमेजिन कीजिए पेपर में होल हुआ है और ये क्लोजिंग ब्रैकेट जो है, ये स्क्वायर ब्रैकेट जो है, ये एक स्टेपल पिन की तरह आपको दिखे। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि एक कंट्रोल, एक होल हुआ था आपके पेपर में, उस पर आपने स्टेपल कर दिया, इस तरह से आपने स्टेपल कर दिया, क्योंकि जो एजेस हैं, जो पॉइंटेड एंड्स है वो अंदर की तरफ है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब अगर यहाँ पे आपको कुछ लिखना होगा, फॉर एग्जाम्पल ओ लिखना है, तो आप इसके अराउंड आपको लिखना पड़ेगा, तो ओ जो है वो बड़ा हो गया। अब यहाँ पे आप देखिए कंट्रोल होल हो गया था, आपने स्टेपल कर दिया, लेकिन जो पॉइंटेड एंड्स है वो बाहर की तरफ आपने रखे, वो बाहर की तरफ आपने लिख रखे। अब यहाँ पे अगर आपको लिखना है तो बीच में यहाँ पे आपके पास जगह है, तो आप यहाँ पे बीच में ओ लिख रहे हो, तो ओ जो है वो छोटा आ रहा है, ठीक है। तो कंट्रोल प्लस अगर ये वाला साइन है तो आपको याद आएगा कि होल हुआ था, मैंने अंदर की तरफ स्टेपल कर दिया, तो मुझे ओ जब लिखना पड़ा या कोई लेटर लिखना पड़ा वो बड़ा लिखना पड़ा, उसका फॉन्ट इंक्रीज करना पड़ा। ऐसे ही अगर मुझे कंट्रोल प्लस स्टार्टिंग ब्रैकेट्स आया था तो यहाँ पे स्टार्टिंग ब्रैकेट मतलब पॉइंटेड एंड जो है वो बाहर की तरफ है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे ओ जो है वो छोटा हो गया, तो फॉन्ट जो है वो डिक्रीज हो गया by one. Next is control plus left arrow. अब कंट्रोल से होल आपको दिखेगा और लेफ्ट एरो से आपको एक तो लेफ्ट याद आएगा और एरो, एरो मतलब जो तीर होता है। तो आप इमेजिन करो कि होल है लेफ्ट साइड में आपकी और एरो, होल है लेफ्ट साइड में और एक एरो, तो आपकी तरफ एरो आ रहा है, तो आप अपने रूम में हो, आपकी तरफ एरो आ रहा है, तो आपकी लेफ्ट साइड में जो वॉल है, जो वॉल है उसमें एक छेद है, आप उसी में घुस गए और दूसरे रूम में चले गए। तो इससे आपको याद आएगा कि कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो से आप एक वर्ड टुवर्ड्स लेफ्ट चले जाते हो। कंट्रोल प्लस राइट एरो, इससे एक वर्ड राइट में चले जाते हो। अब कंट्रोल प्लस डाउन एरो, आप इमेजिन कीजिए कि आपकी तरफ एरो आ रहा है लेकिन छेद जो है इस वक्त वो नीचे है क्योंकि डाउन है। आप जब नीचे जा रहे हो, आप नीचे की तरफ गए, लेकिन इस, इस टाइम ग्रेविटी है, तो आप एक ही फ्लोर नीचे नहीं गए, आप चार पांच फ्लोर नीचे चले गए क्योंकि ग्रेविटी ने आपको नीचे की तरफ खींचा। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि आप कंट्रोल प्लस डाउन एरो से एक पैराग्राफ नीचे जाते हो। ऐसे ही कंट्रोल प्लस अप एरो से एक पैराग्राफ ऊपर जाते हो या फिर पैराग्राफ की बिगनिंग में जाते हो। या फिर आप इमेजिन कर सकते हो कि आप बिल्डिंग की छत पे पहुंच गए, मतलब जहां से वो बिल्डिंग स्टार्ट हो रही थी ऊपर से, जहां से पैराग्राफ स्टार्ट हो रहा था। Control plus delete is next. अब यहाँ पे आपको दिखना चाहिए कि यहाँ पे कंट्रोल है तो होल है, एक होल है और डिलीट है। आप इमेजिन कीजिए कि यहाँ पे होल था और यहाँ पे डिलीट ऑप्शन था। अब इसको आप ऐसे याद रख सकते हो कि डिलीट जब मैं दबाता हूँ तो ये कंट्रोल वर्ड जो है ये डिलीट हो जाएगा, ठीक है, कंट्रोल वर्ड जो है ये डिलीट हो जाएगा। या आप ऐसे याद रख सकते हो कि ये होल है और ये डिलीट वर्ड जो है ये इसी में चला गया और खत्म हो गया, तो कंट्रोल प्लस डिलीट से डिलीट हो जाता है। लेकिन जैसा मैंने आपको पढ़ाया था कि डिलीट से राइट साइड की तरफ डिलीट होता है, तो कंट्रोल प्लस डिलीट से राइट साइड की तरफ डिलीट होगा। ऐसे ही कंट्रोल प्लस बैक स्पेस है, इसको भी आप ऐसे ही याद रख सकते हो, लेकिन बैक स्पेस है यहाँ पे, इसलिए आपको याद रखना है कि लेफ्ट साइड की तरफ वर्ड जो है वो डिलीट हो जाएगा। Next is control plus end और कंट्रोल प्लस होम। अब आपको कंट्रोल और एंड। कंट्रोल छेद होता है और एंड और होम होता है। आप इमेजिन कीजिए तो कि एक स्नेक एंड लैडर्स की तरह गेम है जहां पे पहला स्क्वायर जो है उसको होम कहते हैं और लास्ट वाले को एंड कहते हैं। आप बीच में बहुत सारे होल्स हैं, दो टाइप के होल्स हैं, एंड और होम। आपकी एक होल में घुसते हो तो आप पहले वाले पे पहुंच जाते हो, मतलब होम पे पहुंच जाते हो, और दूसरे टाइप के जो एंड होल्स हैं अगर उसमें आप घुसते हो, अगर आप उसमें गिरते हो तो आप डायरेक्टली लास्ट वाले स्क्वायर पे पहुंच जाते हो। तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस एंड मतलब होल है, लेकिन वो एंड वाला होल है, तो अगर आप उसमें घुसते हो तो आप डायरेक्टली लास्ट में पहुंच जाते हो। तो यहाँ पे आप एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट पहुंच जाते हो। ऐसी कंट्रोल प्लस होम ऐसा छेद है, होम होल है, तो अगर आप उसमें घुसते हो तो आप बिगिनिंग ऑफ द डॉक्यूमेंट में पहुंच जाते हो। तो control plus space is next. Control plus space आपको याद रखना है, स्पेस बार होता है लैपटॉप में, वो बड़ा बटन होता है, उस स्पेस से आपको वही याद आएगा। और आपको याद रखना है कि उसमें एक छेद हो गया, ठीक है, कंट्रोल होल है तो इसमें उसमें एक छेद हो गया। अब क्या करना है आपको, वो गंदा लग रहा है, अब आप चाहते हो उसके ऊपर कुछ लिखना, लेकिन जब आप रिपेयर वाले के पास जाते हो वो आपको बोलता है अगर मैं को-, कोई और फॉन्ट यूज़ करूंगा तो वो गंदा लगेगा, इसलिए जो फॉन्ट, जो डिफ़ॉल्ट फॉन्ट है या जो कीपैड के ऊपर फॉन्ट है उसी फॉन्ट से मैं इसके ऊपर लिखूंगा ताकि ये लगे कि ये ऑलरेडी इस पे बना हुआ था। तो कंट्रोल प्लस स्पेस से डिफ़ॉल्ट फॉन्ट सेट हो जाता है। So these are all the shortcut keys जो कि Microsoft Word के रिलेटेड है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और भी अमेजिंग वीडियोस आपके लिए हम बनाते रहें। अगर आपको इस वीडियो और दूसरे वीडियोस की पीडीएफ चाहिए तो नीचे दी गई टेलीग्राम चैनल की लिंक को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको इस चैनल पे अपलोड होने वाले सारे वीडियोज़ की पीडीएफ्स मिल जाएंगी। तो see you in the next lecture, till then bye bye.